Welcome to Red Tech Channel, a new way to learn.
तो आज हम बात करेंगे the physics of radiology and imaging. इसमें हम बेसिकली बेसिक physics से रिलेटेड जो है टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। ये हमारा जो है unit 1 है एक तरह से fundamental concepts. इसमें हम basic concepts के बारे में जानेंगे और उनसे रिलेटेड MCQ के बारे में। तो जो टॉपिक्स इसमें डिस्कस किए जाएँगे वो काफ़ी शॉर्ट और क्विक होंगे। जो भी कॉन्सेप्ट हैं ये काफ़ी बेसिक्स हैं, तो इसमें ज़्यादा टाइम जो है नहीं कंज्यूम करना चाहिए, इसलिए मैंने जो है शॉर्ट रिव्यू में इसको कंप्लीट किया है। और इसके साथ जो MCQ है वो आपको हेल्प करेंगे अपकमिंग एग्ज़ाम के लिए। सो, इससे रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं वो इसमें डिस्कस किए जाएँगे, जैसे कि हमारा है measurement and units, density, mole, pressure and gas laws. ये जो आपने टॉपिक्स है वो काफ़ी आपको आइडिया भी होगा इन टॉपिक्स के बारे में। सो ये काफ़ी डिटेल्स में मैंने नहीं कवर किए हैं। Mechanics, temperature and heat, then है हमारा एटॉमिक स्ट्रक्चर, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और हमारा है रेडियोलॉजिकल मैथमेटिक्स। सो स्टार्ट करते हैं। ये हमारी न्यू प्लेलिस्ट है। I hope this will help you a lot. So let's begin. So पहला है हमारा मेजरमेंट एंड यूनिट्स। किसी भी जो सब्सटेंस है उसको डिफाइन करने के लिए, डिटरमाइन करने के लिए, उसका साइज बताने के लिए या एक्सटेंट ऑफ समथिंग है उसको बताने के लिए मेज़रमेंट किया जाता है, ताकि उसके जो है स्टैंडर्डाइज वे में उसको बता सके। तो क्वांटिटीज़ को मेज़रमेंट करने के लिए बेसिकली यूनिट्स को लाया गया था। अब इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो हमें बेस यूनिट्स का ध्यान रखना है, जो भी fundamental यूनिट्स होती हैं, जैसे कि हमारा लेंथ को मापने के लिए मीटर, वेट को मापने के लिए किलोग्राम और टाइम को मापने के लिए सेकंड होता है। ये हमारा fundamental यूनिट्स है। उसके बाद होती हैं डिराइव्ड यूनिट्स, जो हमारी कंबाइन हो जाती है बेस यूनिट्स, जैसे कि हमारा स्पीड को हम मीटर पर सेकंड में बेसिकली काउंट करते हैं, मेज़र करते हैं। देन उसके बाद जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारा प्रीफिक्सेस, जो हमारा मॉडिफाई यूनिट्स है, जो कि पावर ऑफ 10 के बाद लगती हैं। जैसे कि हमारा 1000 के लिए हम किलो, किलो का यूज़ करते हैं और आ, मिली थाउजेंड के लिए करते हैं। ऐसे हमारा milli, centi, millimetre, nano, femto, atto, ये सब जो है आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। ये भी एग्ज़ाम में आपसे पूछ सकते हैं।
देन आता है हमारा डेंसिटी, मोल एंड प्रेशर। तो डेंसिटी आपको पता है, जो भी मास पर यूनिट वॉल्यूम होती है उसी को हम डेंसिटी कहते हैं। कोई भी बेसिकली मास है उसका वॉल्यूम पर यूनिट वॉल्यूम में कितना मास प्रेजेंट है उसी को हम डेंसिटी कहते हैं। यूनिट बेसिकली टिपिकली हम एक्सप्रेस करते हैं किलोग्राम पर मीटर क्यूब में या ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में। अब मोल की बात करें तो जो केमिस्ट्री में हम यूज़ करते हैं बेसिकली किसी भी जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है, केमिकल सब्सटेंस है, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम मोल में बेसिकली उसको एक्सप्रेस करते हैं। उसके बाद आता है काफ़ी इंपॉर्टेंट है एवोगैड्रो नंबर 6.022 into ten the power twenty three. ये हमारा नंबर ऑफ एटम और मॉलिक्यूल है वन मोल में। ये भी आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। प्रेशर की बात करें तो फोर्स पर यूनिट एरिया इसका बेसिकली फॉर्मूला है pressure equal to force upon में एरिया। इजी टू लर्न है ये सब टॉपिक्स। यूनिट्स की बात करें तो पास्कल है या एटमॉस्फेयर कह सकते हैं। गैस लॉज की बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें हम देखते हैं बॉयज़ लॉ। बॉयज़ लॉ क्या स्टेट करता है कि कोई भी जो गैस है, given mass of a gas, उसकी जो वॉल्यूम है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है उसी के प्रेशर से। यानी कि कोई भी जो है गैस है, मास ऑफ गैस है, अगर उसका वॉल्यूम बढ़ बढ़ा बढ़ाओगे आप एट अ कांस्टेंट टेम्परेचर तो उसका जो प्रेशर है वो कम होगा। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में जो है, जो दो कंपैरिजन होते हैं वो एक चीज़ बढ़ती है तो दूसरी चीज़ घटेगी। ये आपको ध्यान रखना है वर्ड में इन्वर्सली। देन आता है हमारा चार्ल्स लॉ। चार्ल्स लॉ क्या स्टेट करता है कि कोई भी given mass of a gas है उसका जो वॉल्यूम है at constant pressure is proportional to its temperature. तो कांस्टेंट इस इस कंडीशन में कांस्टेंट क्या है, प्रेशर, तो वो वॉल्यूम क्या है, प्रोपोर्शनल है, तो इसमें डायरेक्टली होगा बेसिकली। तो हमने जो है इन दोनों जो है इक्वेशन को कंबाइन कर दिया है। उसके बाद हमारी जो बनती है पी वी बाई में टी इक्वल टू में कांस्टेंट। तो पी वी हमारा क्या है, पी से प्रेशर है, वी से वॉल्यूम है और टी से हमारा टेम्परेचर है। ये हमारी एक परफेक्ट गैस इक्वेशन बन गई है। देन आता हमारा मैकेनिक्स। मैकेनिक्स में वही आपको वो सब याद रखना है जो भी मैकेनिक्स में जैसे कि मोशन है, फोर्स ऑफ ऑब्जेक्ट है, ये सब आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। इसमें बेसिकली आता है न्यूटन लॉज ऑफ मोशन, जो कि एक बॉडी और एक फोर्स जो एक्टिंग उस पर फोर्स लगती है उसके बारे में रिलेशनशिप बताता है। जैसे कि फर्स्ट लॉ क्या बताता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट पर रहेगा अगर रेस्ट पर है तो वो रेस्ट पर ही रहेगा, और अगर कोई ऑब्जेक्ट है मोशन में है तो वो मोशन में रहेगा एट अ कांस्टेंट वेलोसिटी जब तक उस पर कोई भी बाहरी फोर्स ना लग जाए। तो ये हमारा फर्स्ट लॉ स्टेट करता है। अब सेकंड लॉ की बात करें तो जो एक्सेलरेशन है किसी भी ऑब्जेक्ट पर लगने वाली जो एक्सेलरेशन है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उसके net force acting upon it. तो जितना हमने जो है फोर्स लगाया है उसी का जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी कि अगर आप फोर्स ज़्यादा लगाएंगे तो एक्सेलरेशन भी उस हिसाब से ज़्यादा होगी। And inversely proportion to its mass के जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शन होगा। अब थर्ड लॉ क्या कहता है? थर्ड लॉ में क्या है, वेरी इजी है। For every action there is an equal and opposite reaction. कोई भी जो आप एक्शन करते हैं उसका इक्वल और अपोजिट रिएक्शन होता है, तो ये इसमें थर्ड लॉ स्टेट करता है। नेक्स्ट आता है हमारा temperature and heat. Temperature as you know very well, कोई भी जो है काइनेटिक एनर्जी है, एवरेज काइनेटिक एनर्जी किसी भी पार्टिकल की इन सब्सटेंस में वो मेज़र करते हैं, उसी को हम टेम्परेचर कहते हैं। यूनिट इसकी हमारी केल्विन है या सेल्सियस कह सकते हैं। अब बात करें हीट की, तो एनर्जी ट्रांसफ़र होती है between substance due to temperature difference. Temperature difference के हिसाब से उसी को हम हीट कहते हैं। अब यूनिट की बात करें तो जूल्स और कैलोरी। अब बात करते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर की, तो बेसिक यूनिट ऑफ मैटर जो हमारा होता है एटम। अब इसमें सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन्स, ये भी आपको ध्यान रखने हैं। एटॉमिक नंबर की बात करें तो जो भी हमारे नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं वो ही हमारे एटॉमिक नंबर होते हैं। आइसोटोप्स जो होते हैं वो same element with different number of neutrons हैं, उसको हम आइसोटोप्स कहते हैं। इलेक्ट्रॉन शेल्स की बात करें तो इन एनर्जी लेवल्स होते हैं डिफरेंट डिफरेंट, जहाँ पर हमारे जो है इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट करते हैं अराउंड दी न्यूक्लियस, यानी कि न्यूक्लियस के बाहर। देन आता है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। इसमें बेसिकली एनर्जी की फॉर्म में basically energy in the form of electromagnetic waves, waves की फॉर्म में बेसिकली हमारा जो एनर्जी डिफाइन की गई है। अब इसमें इंपॉर्टेंट जो देख सकते हैं वेव पार्टिकल ड्यूअलिटी, जो लाइट जो है एग्जिबिट करती है बहुत वेव और पार्टिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो इससे रिलेटेड एक मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है वीडियो मैंने बेसिक फिजिक्स की प्लेलिस्ट में ऑलरेडी कवर की है, आप उसमें जाके देख सकते हैं कि जो एक्सरे जो रेज हैं वो एक वेव पार्टिकल की तरह भी जो है रिप्रेजेंट करती है, ये भी आप उसमें जाके समझ सकते हैं, काफ़ी डिटेल वे में मैंने बताया है। अब स्पेक्ट्रम की बात करें तो रेंज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं, उनका जो है स्पेक्ट्रम होता है, जिसमें हमारी रेडियो वेव्स हैं, माइक्रोवेव्स हैं, इंफ्रारेड वेव्स हैं, विजिबल लाइट है, ultraviolet X-rays and gamma rays हैं।
अब रेडियोलॉजिकल मैथमेटिक्स की बात करें तो इसमें हमारा बेसिकली फर्स्ट पॉइंट आता है हमारा रेडियो एक्टिव डिके। तो कोई भी हमारा अनस्टेबल जो एटॉमिक न्यूक्लियस है, अगर वो अपनी एनर्जी लूज़ करता है और एनर्जी लूज़ करते हुए वो रेडिएशन एमिट करता है तो उसको हम कहते हैं रेडियो एक्टिव डिके होना। देन आता है हमारा हाफ लाइफ। तो कोई भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है वो एक 100% स्टेट में है, हाइपोथेटिकली आप मान लो 100% स्टेट में है, 100% से वो 50% स्टेट में जाएगा तो उसका जो है हाफ जो है, यानी कि वो अपने फुल स्टेट से हाफ स्टेट में हो गया है, तो उसमें लगने वाला जो समय है वह हाफ लाइफ कहलाता है। नेक्स्ट है हमारा एक्सपोनेंशियल डिके। मैथमेटिकल मॉडल है बेसिकली रेडियो एक्टिव डिके का, उसमें हम देखेंगे। रेडिएशन एक्सपोजर एंड डोज, इसमें बेसिकली ग्रे और सीवर्ट में बेसिकली रेडिएशन डोज को मेज़र किया जाता है। अब बात करें MCQs की, तो what is the SI unit of length? As you can see the answer is option number B यानी कि metre. Question number 2, if a quantity has a mass of 50 kg and a volume of 2 metre cube, what is its density? तो इसमें हमें डेंसिटी बतानी है। डेंसिटी आपको पता है मास अपॉन में वॉल्यूम, तो ऑप्शन हमारा है राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि 25 kg पर मीटर क्यूब। डेंसिटी हमारी मास अपॉन में volume. Question number 3, Avogadro number is use to define. तो जो एवोगैड्रो नंबर होता है वो किस लिए, किसको यूज़ करके डिफाइन किया जाता है? तो mass volume amount of substance या प्रेशर। तो जैसे कि आपने अभी देखा जो एवोगैड्रो नंबर है हमारा जो है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को डिफाइन करने के लिए यूज़ किया जाता है। Question number 4, according to Boyle's law if the pressure of a gas decrease what happen to its volume assuming constant temperature. तो आपने अभी बॉयल्स लॉ के बारे में पढ़ा, तो ऑप्शन ए हमारा इंक्रीज, ऑप्शन बी हमारा डिक्रीज, ऑप्शन सी हमारा रिमेन कांस्टेंट, ऑप्शन डी हमारा डबल्स। तो बॉयल्स लॉ क्या कहता है, जो हमारा प्रेशर है किसी भी गैस का, अगर वो डिक्रीज होता है, बेसिकली वो हमारा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वॉल्यूम के, तो इस केस में जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो रहा है, तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में उसका उल्टा होता है, यानी कि वॉल्यूम इस वॉल्यूम क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि increases. Option number question number 5, Newton first law of motion is also known as the law of. तो न्यूटन के जो फर्स्ट लॉ को और क्या कहते हैं हम? Option number A acceleration, option number B हमारा इनर्शिया, ऑप्शन नंबर सी हमारा action and reaction, option number D हमारा फोर्स। तो राइट आंसर है हमारा option number B equal to inertia. Inertia हम बेसिकली फर्स्ट लॉ को कहते हैं, law of inertia.
Question number six, the unit of force is the international system of unit यानी कि एस आई इज़. तो फोर्स की हमें एस आई यूनिट बतानी है, very easy to answer. Option A हमारा न्यूटन, ऑप्शन बी हमारा जूल, ऑप्शन सी हमारा वॉट, ऑप्शन डी हमारा पास्कल। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि न्यूटन। ऑप्शन नंबर सेवन है हमारा absolute zero on the Kelvin scale is equivalent to. तो एब्सोल्यूट जीरो बताना है हमें। ऑप्शन नंबर ए हमारा zero kelvin, option number B हमारा hundred kelvin, option number C हमारा minus two seventy three point fifteen degree Celsius, option D हमारा हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो as you know very well, तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि minus two seventy three point one five degree Celsius. Option number eight, which of the following is a measure of the total kinetic energy of particle in a substance. तो अभी आपने जो है ये सब थ्योरी में पढ़ा है, तो आप इजी टू आंसर कर सकते हैं। तो कोई भी काइनेटिक एनर्जी है किसी भी पार्टिकल में, उसको जो मेज़र करते हैं उससे क्या बेसिकली कहलाता है वो वो हमें बताना है। तो ऑप्शन ए हमारा हीट, ऑप्शन बी हमारा टेम्परेचर, ऑप्शन सी हमारा स्पेसिफिक हीट, ऑप्शन डी हमारा थर्मल कंडक्टिविटी। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि temperature. Question number nine, the number of protons in an atom is called. तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है किसी भी एटम में वो क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए हमारा एटॉमिक मास, ऑप्शन बी हमारा एटॉमिक नंबर, ऑप्शन सी हमारा न्यूट्रॉन नंबर, ऑप्शन डी हमारा इलेक्ट्रॉन नंबर। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि atomic number. Question number ten, where are electrons located in an atom. तो इलेक्ट्रॉन्स हमारे एटम में कहाँ पर लोकेटेड होते हैं? ऑप्शन ए हमारा न्यूक्लियस, ऑप्शन बी हमारा प्रोटॉन क्लाउड, ऑप्शन सी हमारा इलेक्ट्रॉन क्लाउड, ऑप्शन डी हमारा न्यूट्रॉन रीजन। तो जैसे कि आपको पता है जो इलेक्ट्रॉन्स है न्यूक्लियस के बाहर प्रेजेंट होते हैं यानी कि इलेक्ट्रॉन शेल्स में। ऑप्शन नंबर सी यानी कि इलेक्ट्रॉन क्लाउड या इलेक्ट्रॉन शेल्स कह सकते हैं। Question number eleven, which of the following is not a form of electromagnetic radiation. तो हम में से गिवन ऑप्शन में से बताना है कि कौन सी हमारी जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन नहीं है। ऑप्शन ए हमारा एक्सरेज, ऑप्शन बी हमारा साउंड वेव्स, ऑप्शन सी हमारा इंफ्रारेड रेडिएशन, ऑप्शन डी हमारा गामा रेज। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि sound waves. Question number twelve, what is the order of electromagnetic spectrum from longest to shortest wavelength. तो इस गिवन ऑप्शंस में से आपको बताना है। ऑप्शन ए हमारा radio waves, microwaves, infrared, visible, ultraviolet, X-rays और गामा रेज। ऑप्शन बी हमारा gamma rays, then X-rays, ultraviolet, visible, infrared, microwave, radio waves. Option C हमारा radio waves, infrared, visible, ultraviolet, X-rays, microwave और गामा रेज। ऑप्शन डी हमारा ultraviolet, visible, infrared, microwave, radio waves, X-rays and gamma rays.
तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि radio waves, microwaves, infrared, visible, ultraviolet, X-rays and gamma rays. Question number 13, what is the unit of measurement for the absorb dose of ionizing radiation? तो हमें एब्जॉर्ब डोज जो है उसकी यूनिट बतानी है। ऑप्शन ए हमारा बेकरल, ऑप्शन बी हमारा सीवर्ट, ऑप्शन सी हमारा ग्रे, ऑप्शन डी हमारा क्यूरी। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि gray. Question number 14, the time it takes for a radioactive substance to lose half of its activity is known as. तो कोई भी रेडियोएक्टिव सब्सटेंस है उस वो अपनी जो हाफ जो है एक्टिविटी को डिके कर देता है तो उसको हम क्या कहते हैं? ऑप्शन ए हमारा डीके कांस्टेंट, ऑप्शन बी हमारा हाफ लाइफ, ऑप्शन सी हमारा एब्जॉर्प्शन कांस्टेंट, ऑप्शन डी हमारा फिशन रेट। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि हाफ लाइफ। तो हाफ लाइफ जो है हमारा कोई भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है वो अपनी जो एक्टिविटी है यानी कि किसी भी स्टेट से अपने फुल स्टेट से 50% स्टेट पे आता है तो उसे हम बेसिकली हाफ लाइफ कहते हैं। तो ये थे हमारे theory plus MCQ on the topic of fundamental units. आपको वीडियो कैसी लगी please comment on the comment section and further जो है वो मैं ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा। So stay connected. So that's all for this video. Do subscribe if you like and thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।